हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel daily updates engineering में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से आई बड़ी अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ईसीएल ने जो है अभी सोलर पावर प्लांट की स्थापना करी है। मैं आप लोगों को बता दूं कि अब जो है सोलर से बिजली बढ़ाने का काम अब तेज़ हो चुका है, क्योंकि आने वाले भविष्य में कोयले की कमी को देखते हुए और अपना जो है सी ओ टू यानी कि कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए ये कदम उठाना बहुत ज़रूरी हो गया है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग जो है इसी के टॉपिक पर बात करने वाले हैं। इससे पहले मैं आप लोगों को एक बड़ी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि अगर आप लोग माइनिंग जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि mining Sardar, overman, surveyor, first class, second class managership का, तो दोस्तों हमारे पास आपके लिए कोचिंग उपलब्ध है। इसके अलावा जो है आपके लिए हमारे पास नोट्स अवेलेबल है। जी हाँ दोस्तों, first class and second class managership के लिए एमसीक्यू नोट्स हैं, जिसके माध्यम से आप हंड्रेड परसेंट पेपर क्लियर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग माइनिंग सरदार या ओवरमैन की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर आप लोगों के सामने शो हो रहा है। कोल या मेटल आप लोग किसी भी सब्जेक्ट से हैं तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि Coalindia लिमिटेड की एक सब्सिडरी है दोस्तों ईसीएल, जिसका फुल फॉर्म होता है ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड। इसने जो है अपना 250 किलोवाट का रूफटॉप सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च कर दिया है। इसकी जो शुरुआत है वो अपना बुधवार को हो चुकी है, यानी कि अपना जो है बुधवार से ये सिस्टम चालू हो चुका है। मैं आप लोगों को बता दूं कि ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड या Coalindia लिमिटेड की अच्छी सब्सिडरी है, जिसका हेड ऑफिस जो है आप लोगों को वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेगा। इन्होंने जो है अपना 250 किलोवाट का रूफटॉप सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है लॉन्च कर दिया है, जिसके बाद इनकी जो टोटल कैपेसिटी है छः सौ बयानवे किलोवाट तक पहुंच चुकी है। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि गवर्नमेंट यानी कि भारत सरकार ने लक्ष्य रखा है कि 2024 तक जो है अपना लगभग 3000 किलोवाट तक बिजली जो है अपना सोलर उत्पादन से उत्पन्न होना चाहिए। इसी प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने में Coalindia लिमिटेड भारत सरकार की काफ़ी मदद कर रहा है, जिसके माध्यम से कोयले का जो खपत है वो भी घटेगा। इसके अलावा दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बड़ी इन्फॉर्मेशन दे दूं कि अगर हम लोग सोलर पावर का यूज करते हैं तो जिसके माध्यम से सी ओ टू, जो सी ओ टू का उत्सर्जन है, कार्बन डाइऑक्साइड जो बनता है, जिसके कारण जो है हमारे वायुमंडल को काफ़ी नुकसान होता है, इसकी भी जो है अपना काफ़ी कम बनावट होगी, यानी कि काफ़ी कम ये उत्सर्जन होगा, निकलेगा। दोस्तों, ये जो है एक बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि सूर्य ऊर्जा जो है हमेशा अवेलेबल रहती है, इसका यूज हमें करना चाहिए। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, the implements The implemented through the Solar Energy Corporation of India, इसके थ्रू जो है अपना ये लॉन्च किया गया है। Solar Energy Corporation of India के तहत जो है अपना न्यू ये जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया है छः दो सौ पचास किलो वाट का। इसका जो है अपना sanctuary for captive consumption the as average generation of 3.6 lakh unit जो है अपना ये एक साल में उत्पादन करेगा, जिसके माध्यम से जो वहाँ की उत्पादन क्षमता है, जो वहाँ पर बिजली लगती है, उसकी लगभग 12 परसेंट, जी हाँ दोस्तों 12 परसेंट काफ़ी होता है, 12 परसेंट जो है अपना बिजली के उत्पादन को ये कर सकता है, जिसके बाद जो है एक अच्छा खासा हम लोगों को एक माहौल देखने को मिलेगा। The project cost is the 65 lakhs including the S E C I incentive. S E C I incentive को जोड़ते हुए 65 लाख का जो है अपना पैंसठ लाख का ये प्रोजेक्ट पहुंचा है। Apart from the bringing down to the power consumption will be the what is the importance the carbon dioxide reduction leading for the better environment. Environment को बेटर बनाने के लिए जिसके माध्यम से कार्बन डाइऑक्साइड का जो उत्सर्जन है, सी ओ टू का उत्सर्जन है, उसको कम करने के लिए ये काफ़ी अच्छा कदम उठाया गया है, जिसके माध्यम से सोलर पावर जनरेशन के माध्यम से जो है अपना बिजली का उत्पादन होगा। इससे सी ओ टू भी काफ़ी कम मात्रा में उत्पन्न होगी। आगे आप लोग देख सकते हैं कि सी आई एल यानी कि Coal India Limited serious is the its instant the purchase solar power generation is the alternative green energy source of the out plans of install 3000 megawatt solar जो है अपना पावर बाय द 2024 2024 तक जो है Coalindia लिमिटेड ने ये टारगेट बनाया है कि 3000 मेगावाट सोलर से बिजली उत्पादन होना ही है। तो आप लोगों को खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो शेयर करें। Thank you friend.